Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के हमारे मैथ्स का क्वेश्चन इस प्रकार से है। किसी जार में लाल, सफ़ेद और नीले रैपर वाले टॉफ़ी रखे थे। लाल रैपर की संख्या सफ़ेद रैपर की संख्या का चार बटे पाँच है और सफ़ेद रैपर की संख्या नीले रैपर की संख्या का तीन बटे चार है। यदि कुल 470 रैपर है तो नीले रैपर कितने हैं? हमको क्या ज्ञात करना है इस सवाल में? नीले रैपर की कुल संख्या हमको ज्ञात करनी है। क्लियर है? ऑप्शंस दिए हुए हैं। ऑप्शन ए है 120, ऑप्शन बी है 130, ऑप्शन सी है 150 और ऑप्शन डी है 200। ठीक है, तो सवाल को सॉल्व करने से पहले हम सवाल को समझ लेते हैं। ठीक है, सवाल में कहा क्या जा रहा है कि कोई एक जार है जिसमें लाल, सफ़ेद और नीले रैपर वाली टॉफ़ियाँ रखी हुई थी। ठीक है, उसके बाद आगे कहा जा रहा है कि लाल रैपर की जो संख्या है वह सफ़ेद रैपर वाली टॉफ़ी की संख्या का चार बटे पाँच है तथा सफ़ेद रैपर की जो संख्या है वह नीले रैपर की संख्या का तीन बटे चार है। ठीक है, साथ ही यह भी कहा जा रहा है कि कुल रैपर की संख्या कितनी है, चार सौ सत्तर है। ठीक है, तो सवाल में इतनी सारी चीज़ें दी गई है। ठीक है, तो चलिए इस प्रकार के सवाल को कैसे सॉल्व किया जाता है उसको अब हम सीख लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमको मानना होगा, ठीक है, जिस रंग के रैपर की संख्या हमको ज्ञात करनी है उसको हम मान लेंगे एक्स। ठीक है, अब यहाँ पे नीले रैपर की संख्या हमको निकालनी है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम मान लेंगे कि माना नीले रैपर की संख्या कितनी है, एक्स है। ठीक है, नीले रैपर की संख्या बराबर एक्स मान लेते हैं। क्लियर। अब सवाल में जो कंडीशंस रखे गए हैं उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। तो नीले रैपर की संख्या बराबर हमने माना एक्स। अब यहाँ पे देखेंगे कि सफ़ेद रैपर की संख्या, ठीक है, कितनी है, तो ये नीले रैपर की संख्या का तीन बटे चार है। ठीक है, तो इसको लिख लेते हैं। तब क्या होगा, तब सफ़ेद रैपर की संख्या, ठीक है, सफ़ेद रैपर की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा आपका एक्स गुने में तीन बटे चार। ठीक है, क्या कहा जा रहा है सवाल में, तो सफ़ेद रैपर की संख्या नीले रैपर की संख्या का तीन बटे चार है, तो ये क्या हो जाएगा, एक्स गुने में तीन बटे चार। आगे जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आपका थ्री एक्स बटे में चार। क्लियर है। अब हमारे पास नीले रैपर की संख्या बराबर एक्स आ गया, सफ़ेद रैपर की संख्या बराबर क्या आ गया, थ्री एक्स बटे में फोर आ गया। ठीक है, अब हमको निकालना है लाल रैपर की संख्या। तो लाल रैपर की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, लाल रैपर की संख्या बराबर क्या होगा, तो सवाल में जब हम देखते हैं तो यहाँ पे कहा गया है कि लाल रैपर की जो संख्या है वह सफ़ेद रैपर की संख्या का कितना है, चार बटे पाँच है। ठीक है, तो चलिए इसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे सफ़ेद रैपर कितना आया, तो सफ़ेद रैपर बराबर हमने निकाला है थ्री एक्स बटे में फोर। ठीक है, तो इसका कितना, तो इसका बोला जा रहा है जो लाल रैपर है वो इसका कितना, तो चार बटे पाँच। ठीक है, फोर से फोर ये कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, और हमारे पास क्या बचेगा, तो थ्री एक्स अपॉन में फाइव। ठीक है, ये आ गया हमारा क्या, लाल रैपर की संख्या। ठीक है, अब आगे प्रश्नानुसार या सवाल के अनुसार चलें तो सवाल में क्या कहा गया है, कुल रैपर की संख्या, कुल रैपर की संख्या बराबर कितना दिया हुआ है, तो बराबर दिया हुआ है चार सौ सत्तर। अब कुल रैपर मतलब यहाँ पे नीला रैपर, लाल रैपर और सफ़ेद रैपर, इन तीनों का योग कितना होगा, चार सौ सत्तर होगा। क्लियर है, तो चलिए हम यहाँ पे लिख देते हैं। ठीक है, नीला रैपर प्लस में सफ़ेद रैपर और प्लस लाल रैपर बराबर क्या, चार सौ सत्तर। तो नीला रैपर हमने क्या माना है, तो नीला रैपर हमने माना है एक्स। ठीक है, प्लस में सफ़ेद रैपर कितना आया था, तो थ्री एक्स अपॉन में फोर, उसके बाद प्लस लाल रैपर कितना आया, थ्री एक्स अपॉन में फाइव बराबर हो जाएगा हमारा चार सौ सत्तर। क्लियर है यहाँ तक। अब क्या करेंगे, नीचे वाली जो संख्या है फोर फाइव और यहाँ पे कुछ नहीं मतलब वन मान लेते हैं। ठीक है, इनका एलसीएम निकालेंगे। तो इनका जब एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम कितना आएगा, ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी। ठीक है, और ऊपर क्या आ जाएगा, तो ऊपर आ जाएगा आपका यहाँ पे ट्वेंटी एक्स। ठीक है, प्लस में यहाँ पे ये चार से बीस पाँच बार में जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका फिफ्टीन एक्स और प्लस पाँच से ट्वेंटी कितना टाइम में जाएगा, फोर टाइम में, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका ट्वेल्व एक्स बराबर क्या, चार सौ सत्तर। ठीक है, अब आगे जब इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे twenty x plus fifteen x plus twelve x है। ठीक है, तो इसको प्लस करेंगे तो कितना आएगा, प्लस करने पर आपका आ जाएगा फोर्टी सेवन एक्स बटे में क्या है, ट्वेंटी इक्वल क्या है, चार सौ सत्तर। क्लियर है। अब क्या करेंगे, इस ट्वेंटी को हम पक्षांतर करेंगे इधर, तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी सेवन एक्स इक्वल चार सौ सत्तर और यहाँ पे जो बीस है इधर भाग में है या बटे में है, उधर जाके क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा आपका मल्टीप्लाई ट्वेंटी हो जाएगा। क्लियर।
अब फोर्टी सेवन एक्स इक्वल चार सौ सत्तर गुना बीस कितना आएगा? तो ये आपका आ जाएगा नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड। ठीक है, अब आगे क्या होगा? अभी आगे जो है ये जो फोर्टी सेवन है उसको हम क्या करेंगे? पक्षांतर करेंगे इधर इस साइड पे। तो चलिए पक्षांतर कर देते हैं। पक्षांतर करने पर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा हमारा एक्स बराबर नौ हज़ार चार सौ। अब यहाँ पे फोर्टी सेवन गुने में था तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा? बटे में, तो फोर्टी सेवन। ठीक है, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा? नौ हज़ार चार सौ को जब हम फोर्टी सेवन से डिवाइड करते हैं तो ये टू हंड्रेड टाइम में भाग चला जाता है, यानी एक्स का मान कितना आएगा? तो ये आएगा हमारा टू हंड्रेड। ठीक है, और एक्स क्या है? एक्स को हमने क्या माना था? तो ये एक्स को माना था हमने नीले रैपर की संख्या। ठीक है, तो नीले रैपर की संख्या बराबर कितना? दो सौ। क्लियर है? यही हमारे इस क्वेश्चन का आंसर होगा, क्योंकि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? नीले रैपर की संख्या पूछी गई है, जो कि हमने यहाँ पे ज्ञात कर लिया है। ठीक है, अब चलिए देखते हैं कि नीले रैपर की संख्या बराबर 200 क्वेश्चन के कौन से ऑप्शंस में दिया हुआ है। ऑप्शंस को देखें तो ऑप्शन नंबर डी में नीले रैपर की संख्या दी हुई है, यानी कि हमने जो सॉल्व किया है 200 वो दिया हुआ है, यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, नीले रैपर की संख्या कितनी? तो 200। क्लियर है? आशा करता हूँ आप लोग को इस प्रकार का सवाल कैसे सॉल्व किया जाता है वह बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और आप लोग के लिए यह जो वीडियो है वह यूज़फुल होगा। इसी प्रकार के इम्पोर्टेंट टॉपिक को लेकर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।